नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग बारह के बच्चों के लिए very very important objective type question series की यह सातवीं वीडियो। जी, यह सातवीं वीडियो है। इससे पहले छः वीडियोज हमारे चैनल पे अपलोडेड हैं, आप उनको देखें, उससे आपकी तैयारी को एक बेहतरीन दिशा मिलेगा। जी, तो उन छः वीडियोज को देखने के बाद आज के वीडियो को देखें, और आज के वीडियो के को देखें ही नहीं बल्कि आज के वीडियो के साथ प्रैक्टिस भी करें। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपकी तैयारी उतनी ही बेहतर होगी और परीक्षा में उतने ही ज़्यादा अंक आने की संभावना बनेगी। तो आइए सातवीं वीडियो की शुरुआत होती है क्वेश्चन नंबर एक से। बच्चों, क्वेश्चन नंबर एक पूछता है कि the earth is, आपको बताना है कि आपके टेक्स्ट बुक में जो the earth नामक चैप्टर है ना, वह क्या है? शॉर्ट स्टोरी है, ऐसे है, ड्रामा है, या इनमें से कुछ नहीं है। बच्चों, इस प्रश्न के जवाब के लिए आप अपनी पाठ्य पुस्तक में एच ई बेट्स की रचना the earth को बयासी नंबर पेज पे देखिए, तब पता चलेगा कि जो the earth है ना, ये शॉर्ट स्टोरी है। जी बच्चों, the earth क्या है? शॉर्ट स्टोरी है। क्वेश्चन सेकंड देखिए, the people of India belongs to, आपको बताना है कि भारत के लोग किस रेस से बिलोंग करते हैं। जी, Arabian race, Greek race, Caucasian race या नॉन। बच्चों, यह क्वेश्चन बड़ा महत्वपूर्ण है। ये the people of India belongs to Caucasian race. जी, और इसके लिए आप पर्ल एस बक की रचना India through a traveller's eye देख सकते हैं। अतः दो का बच्चों सी हो जाएगा, the people of India belongs to Caucasian race. Number तीन कहता है the curio dealer sold the gourd for, यानी क्यूरियो डीलर ने वो सीबी का जो कद्दू था ना, उस कद्दू को बड़े डीलर को कितने येन में बेचा? 400 येन, 500 येन, 600 येन या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, इस प्रश्न के उत्तर के लिए आप सीगा नोया की रचना द आर्टिस्ट पढ़िए, तब पता चलेगा क्यूरियो डीलर ने 600 येन में, जी कितने सौ येन में, 600 येन में सीबी के कद्दू को बड़े डीलर को बेचा था। अतः तीन का बच्चों सी सही होगा। नंबर चार कहता है कि who travelled second on a third class ticket, आपको बताना है कि निम्न में से कौन तीसरी श्रेणी का टिकट रखने के बावजूद भी द्वितीय श्रेणी से यात्रा किया। किसने किया? नानू काका ने, रामू काका ने, भानु काका ने या किसी ने नहीं। तो बच्चों, इस प्रश्न की जानकारी के लिए आप अपनी पाठ्य पुस्तक में मनोहर मालगांवकर की रचना ए पिंच ऑफ स्नफ पढ़ें। वहां पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि नानू काका ने थर्ड क्लास टिकट होते हुए भी सेकंड क्लास में ट्रैवल किया, इसलिए चार का ए सही होगा, नानू काका। बच्चों पांचवा कहता है the family doctor of Pearl S Buck is an. आपको बताना है कि पर्ल एस बक का जो फैमिली डॉक्टर था ना, वह इंडियन था या अमेरिकन था। यहाँ पर थोड़ा बच्चों प्रॉब्लम हो गई है, है ना, तो बस इतना समझ लीजिए कि वो इंडियन था। पर्ल एस बक का जो फैमिली डॉक्टर था ना, वह इंडियन था, अतः पांच का सी सही होगा। नंबर सिक्स कहता है बच्चों कि इन खाली स्थान Rupthoka is a kind of fairy tales. निम्न में से किस देश में, निम्न में से किस देश में रूपठोका जो है ना एक प्रकार की फेरी टेल्स है जो बच्चों को कही जाती है? चाइना में, बांग्लादेश में, इंडिया में या इंग्लैंड में? याद रखिएगा बच्चों बांग्लादेश में। जी, बांग्लादेश में Rupthoka is a kind of fairy tales. Number six का क्वेश्चन नंबर क्या हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। और इसके लिए आप अपने टेक्स्ट बुक में ए चाइल्ड इज बॉर्न नामक चैप्टर पढ़ सकते हैं। नंबर सेवन है खाली स्थान कैन मेक और ब्रेक रेपुटेशन। निम्न में से कौन आपकी ख्याति को बना भी सकता है और आपकी ख्याति को बिगाड़ भी सकता है? जी, निम्न में से कौन आपके रेपुटेशन को, आपकी ख्याति को, आपके नाम को, आपकी कीर्ति को बना भी सकता है और बिगाड़ भी सकता है? The market, the officers, the press, the DM. बच्चों the press, ji, the press can make और ब्रेक रेपुटेशन। और इसके लिए आप डोरोथी एल सेयर्स की रचना how free is the press देख सकते हैं। बच्चों नंबर एट कहता है कि Benji parents had rented the land for. आपको बताना है कि बेंजी के जो पेरेंट्स थे ना, उसके जो माता पिता थे ना, वे कितने वर्षों से उस भूमि को, है ना, रेंट पे, भाड़े पर लिए थे। कितने वर्षों से? तो बच्चों चालीस वर्षों से। कितने वर्षों से? चालीस वर्षों से बेंजी के माता पिता ने उस भूमि को पट्टे पर लिया था, भाड़े पर लिया था। अतः आठ का ए सही होगा। और इसके लिए बच्चों एच ई बेट्स की रचना द अर्थ देख सकते हैं आप। बच्चों क्वेश्चन नंबर नौ कहता है कि व्हेन बेंजी वाज ट्वेंटी वन, जब बेंजी की आयु इक्कीस साल की हो गई, हिज फादर हैंडेड हिम, तब उसके पिता ने उसको क्या सौंपा? यानी इक्कीस वर्ष की आयु में बेंजी के पिताजी ने बेंजी को क्या सौंपा? मनी सौंपा, ज्वेलरी सौंपा, कोट सौंपा या पासबुक सौंपा? बच्चों सही जवाब होगा पासबुक सौंपा। क्या सौंपा? पासबुक सौंपा। कितने साल की आयु में? इक्कीस साल की आयु में। अतः नौ का डी सही होगा। और इसके लिए बच्चों आप द अर्थ, एच ई बेट्स की रचना द अर्थ देख सकते हैं।
नंबर दस कहता है एंटन चेकोव लिव्ड इन खाली स्थान during the rule of the Tsars, यानी जार के शासन काल में एंटन चेकोव किस देश में रहते थे? इंग्लैंड में, चाइना में, रसिया में या अमेरिका में? बच्चों इसका सही जवाब होगा रसिया में। रसिया के शासक को ही जार कहा जाता है। जी, रसिया के शासक को ही जार कहा जाता है। तो जार के शासन में रूस में रहते थे कौन? एंटन चेकोव। अतः दस का बच्चों बी सही होगा। आइए ग्यारह देखते हैं। ग्यारह कहता है there is nothing like honesty was said by, यानी ईमानदारी जैसी कोई चीज है ही नहीं। यह कथन किसका है? रामू काका का, नानू काका का, राजू काका का या किसी का नहीं? बच्चों याद रखिएगा यह जो कथन है ना नानू काका का है। नानू काका ने कहा था कि ईमानदारी जैसी कोई चीज होती ही नहीं है। अतः ग्यारह का सी सही होगा। और इसके लिए बच्चों आप मनोहर मालगांवकर की रचना ए पिंच ऑफ स्नफ देख सकते हैं। बच्चों बारह कहता है कमला दास इज पोएटेस, कमला दास एक कवयित्री हैं, कहाँ की? इंडियन है, अफ्रीकन है, अमेरिकन है या रशियन है? याद रखिएगा Kamala Das is an Indian poetess. Ji, Kamala Das is an Indian poetess, Kamala Das Indian कवयित्री हैं, है ना बच्चों। अतः बारह का ए सही होगा। तेरह देखिए बच्चों, तेरह कहता है Macavity is full of happiness, selfishness या डिसिटफुलनेस। मैकाबिटी में कूट कूट के भरा है, हैप्पीनेस भरा है या सेल्फिशनेस भरा है या डिसिटफुलनेस भरा है। तो इसका सही जवाब होगा बच्चों डिसिटफुलनेस। जी, कपट भरा है। मैकाबिटी जो बिल्ली है ना उसमें कूट कूट करके कपट भरा हुआ है। अतः तेरह का डी सही होगा। और बच्चों इसके लिए आप मैकाबिटी द मिस्ट्री कैट जो टी एस इलियट की रचना है ना उसको देख सकते हैं। नंबर चौदह चलते हैं बच्चों। नंबर चौदह कहता है कि the God of small things is written by, यानी यह जो किताब है ना the God of small things, यह किसकी रचना है? कमला दास की है, अनिता देसाई की है या अरुंधति रॉय की है? याद रखिएगा बच्चों यह जो रचना है ना अरुंधति रॉय की है। अतः चौदह का बी सही होगा। जी, चौदह का बी सही होगा। पंद्रह कहता है कि the poetess in my grandmother's house begs at door, यानी जो कवयित्री कमला दास है ना वो माई ग्रैंड मदर्स हाउस नामक कविता में किसके दरवाजे पर प्रेम की भीख मांगती हैं? स्ट्रेंजर्स के, फ्रेंड्स के, नेबर्स के या फादर्स के? याद रखिएगा बच्चों स्ट्रेंजर्स के। किसके दरवाजे पर? स्ट्रेंजर्स के दरवाजे पर। अतः पंद्रह का ए होगा। और इसके लिए आप अपनी पाठ्य पुस्तक में माई ग्रैंड मदर्स हाउस कमला दास की रचना देख सकते हैं।
बच्चों नंबर 16 कहता है कि the language of international trade and commerce is, आपको बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और वाणिज्य की भाषा क्या है। हिंदी है, इंग्लिश है, चाइनीज है या नॉन है। स्पष्ट है ये इंग्लिश है। जी बच्चों, इंटरनेशनल ट्रेड एंड कॉमर्स की लैंग्वेज क्या है? इंग्लिश है। अतः 16 का बी सही हो जाएगा। नंबर 17 कहता है बच्चों कि the English from fifteenth century till now is called, यानी आपको बताना है कि 15वीं सदी से लेकर के टिल नाउ आज तक की अंग्रेजी को किस नाम से पुकारते हैं। Modern English, middle English, old English या किसी भी नाम से नहीं। याद रखिएगा बच्चों, modern English. Ji, the English from fifteenth century till now is called modern English, यानी 15वीं सदी से लेकर के आज तक की अंग्रेजी को हम मॉडर्न इंग्लिश कहते हैं। अतः 17 का ए होगा। 18 कहता है the Norman conquest took place, यानी नॉर्मन हमला कब हुआ था इंग्लैंड पे? तो याद रखिएगा एक हजार छाछठ ईस्वी में। जी, नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट कब हुआ था बच्चों? एक हजार छाछठ ईस्वी में। 18 का ए सही होगा और इसके लिए आप द स्टोरी ऑफ इंग्लिश नामक पुस्तक देख सकते हैं। नंबर 9 कहता है Paradise Regained is written by, आपको बताना है कि पैराडाइज रिगेन्ड नामक जो रचना है ना किसकी है? जॉन हैमिल्टन की है, जॉन किट्स की है, जॉन मिल्टन की है, जॉन डन की है। याद रखिएगा बच्चों, जॉन मिल्टन की। पैराडाइज लॉस्ट भी है और पैराडाइज रिगेन्ड भी है, अतः 19 का बी होगा कि Paradise Regained is written by John Milton. Number 20 कहता है बच्चों कि there are main periods in the history and growth of English. अंग्रेजी के इतिहास और अंग्रेजी के विकास में आपको बताना है कि मुख्यतः कितने पीरियड्स हुए हैं। तो ये स्पष्ट है आपको, 3 पीरियड्स। कितने पीरियड्स? 3। Old English period, middle English period और मॉडर्न इंग्लिश पीरियड। तो कहेंगे कि there are 3 main periods in the history and growth of the English language, अतः 20 का सी हो जाएगा। बच्चों 21 कहता है कि Sarojini Naidu is known as the, यानी सरोजनी नायडू जानी जाती हैं iron lady of India, nightingale of India, poet of India या नॉन। स्पष्ट जवाब है Sarojini Naidu is known as the nightingale of India. Sarojini Naidu Bharat कोकिला के रूप में जानी जाती हैं, अतः 21 का बी होगा। इसके लिए भी आप द स्टोरी ऑफ इंग्लिश नामक पुस्तक देख सकते हैं। नंबर 22 है कि the poet consigned his first born to the flames, second born to the flames, third born to the flames या नॉन। यानी आपको बताना है कि आपकी टेक्स्ट बुक में जो फायर हीम जो कविता है केकी एन दारूवाला की, उसमें कवि जो है ना अपने फर्स्ट बॉर्न यानी प्रथम शिशु को आग के हवाले करते हैं कि द्वितीय शिशु को, कि तृतीय शिशु को या किसी को नहीं। स्पष्ट रखिएगा बच्चों, फर्स्ट बॉर्न को यानी अपने प्रथम शिशु को, है ना। The poet consigned his first born to the flames, तो 22 का ए सही होगा।
बच्चों तेईस कहता है but beauty vanishes beauty passes however rare rare it be, यानी सुंदरता जो है ना वो नष्ट हो जाती है, सुंदरता जो है ना गायब हो जाती है, चाहे वह कितना ही दुर्लभ हो। यह पंक्ति निम्न में से कहाँ से ली गई है? एपिटाफ एंड एपिटाफ से ली गई है, द आर्टिस्ट से ली गई है, द सोल्जर से ली गई है, या कहीं से नहीं ली गई है? याद रखिएगा बच्चों, यह जो पंक्ति है ना एन एपिटाफ, वाल्टर डिलामेयर की रचना एन एपिटाफ से ली गई है। Beauty vanishes beauty passes however rare rare it be. तो तेईस का बच्चों ए होगा। चौबीस देखिए बच्चों, चौबीस कहता है कि the has become dumb to see the leafless trees, यानी बिना पत्तियों के पेड़ को देख करके निम्न में से कौन सी पक्षी जो है ना वो डम हो गई है, मतलब गूंगी हो गई है, उसने बोलना छोड़ दिया है, खामोश हो गई है, शांत हो गई है, निशब्द हो गई है। क्रो हो गया है, पीकॉक हो गया है, कुक्कू या नाइटिंगल। याद रखिएगा बच्चों नाइटिंगल, कौन? Nightingale. Yes, the nightingale has become dumb to see the leafless trees. और इसके लिए बच्चों डब्ल्यू एच ऑडन की रचना now the leaves are falling fast आप देख सकते हैं। और अंतिम में बच्चों the rape of the lock is a poem by, यानी the rape of the lock नामक जो रचना है ना वह निम्न में से किसकी है? अलेक्जेंडर पोप की है, अलेक्जेंडर चार्ल्स की है, विलियम वर्ड्सवर्थ की है या विलियम शेक्सपियर की है? याद रखिएगा बच्चों अलेक्जेंडर पोप की है जी। The rape of the lock जो है ना यह अलेक्जेंडर पोप की रचना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं फिर से निवेदन करता हूं कि आप बच्चों प्रैक्टिस करें, जितना ऑब्जेक्टिव पढ़ सकते हैं पढ़िए, जितना सीख सकते हैं सीखिए, जितना सुन सकते हैं सुनिए। यह आपकी परीक्षा के लिए बहुपयोगी होगा, बहुत लाभप्रद होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को पढ़ने के बाद आपकी स्थिति और बेहतर होगी और आप परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन करेंगे। आप परीक्षा में बेहतर करें, यही मेरी दिली ख्वाहिश भी है। तो बच्चों आइए आज की वीडियो को समाप्त करते हैं। समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद।